अच्छा, आज की पहला जो न्यूज़ थी, ये न्यूज़ ऑलरेडी 15 तारीख की है, ठीक है, लेकिन न्यूज़ अच्छी है और ट्रस्ट मी जिन बच्चों ने पढ़ लिया है ना वो भी यहाँ पर कुछ अलग देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ पढ़ाया नहीं जाता, सिर्फ न्यूज़ नहीं पढ़ाता मैं, मैं उसका इशू पढ़ाता हूँ, साथ ही साथ में मैं बात करता हूँ दोस्तों उनसे संबंधित कॉन्सेप्ट्स की, उनसे संबंधित प्रीलिम्स के क्वेश्चन की, उनसे संबंधित मेंस के क्वेश्चंस की, ठीक है। मत करो यार, बाकी शेयर मुझे, मैं देख चुका हूँ, ठीक है, जिनको आना होगा वो कर लेंगे। ज़्यादातर बच्चे जो है 15 और 16 देख के शायद उनको लगे कि नहीं नहीं ये काम का नहीं है, ठीक है, तो शायद ना जुड़े, कोई बात नहीं, छोड़ दो उनको, ठीक है, छोड़ दो, कोई टेंशन वाली बात नहीं, हो सकता है उन्होंने कहीं और से कर लिया होगा, है ना। तो जो प्लस वाले बच्चे हैं जो हमारे, वो भी मत करो, ठीक है ना, क्योंकि उनको मुझे लग रहा है कि उन्होंने शायद कर लिया होगा, तो maybe they are not interested to, uh, interested in this session, ठीक है ना। Good morning Ekta, good morning. चलिए अब डिस्कस करते हैं दोस्तों पहला रामसार साइट का, है ना। रामसार साइट दोस्तों भारत के अंदर में 4 नई साइट को रामसार साइट का रिकग्निशन मिला है और हरियाणा को अपनी पहली रामसार साइट मिल गई है। तो कुल मिला के 4 रामसार साइट हैं जिनको रामसार जो साइट ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस है उसके तहत में, रामसार कन्वेंशन के तहत में दोस्तों उनको रिकॉग्नाइज किया गया है। अब आपको पता है दोस्तों रामसार कन्वेंशन क्या होता है। दुनिया के अंदर में जो वेटलैंड्स होती हैं दोस्तों, वेटलैंड जो होता है they are very important for the ecological diversity. अगर मैं बात करूं आपको वेटलैंड पूरा इकोसिस्टम मैंने पढ़ाया था कहां पर, इकोलॉजी के अंदर, अगर आपने देखा हो वेटलैंड इकोसिस्टम पूरा कंप्लीट मैंने इकोलॉजी के अंदर आपको पढ़ाया था। तो वेटलैंड जो है they are the important part of the ecological biodiversity. Ecological diversity का एक बहुत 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 क्या है दोस्तों, ये महत्वपूर्ण भाग है अगर मैं इसको मान के चलूं तो। तो रामसार साइट के अंदर में 4 साइट और इंक्लूड हो गई है और ये सिर्फ ठीक किसके पहले हुआ है दोस्तों आपका, ये ठीक आपका एक दिन पहले यानी कि फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को ये जो है आपका हुआ था। तो ये देश के लिए काफ़ी प्राइड की बात भी है कि अच्छा 4 हमारी रामसार साइट के अंदर 4 साइट हमारी नई ऐड हो गई है, नई इंक्लूड हो गई है। 2 साइट हुई है आपकी गुड़गांव से और दो साइट, सॉरी, दो साइट हुई है हरियाणा से जिसमें गुड़गांव से है, और 2 साइट हुई है दोस्तों कहां से, गुजरात से। कुल मिला के 4 रामसार साइट जो है वो इंक्लूड हुई है, वो इन, आपका ऐड हो गई है दोस्तों किसके अंदर, इंटरनेशनल साइट फॉर, ठीक है, international wetland for international importance Ramsar. Ramsar एक ट्रीटी है दोस्तों, रामसार एक कन्वेंशन है जिसके तहत हम क्या करते हैं, जो ग्लोबली हमारी जो डिफरेंट वेटलैंड्स हैं उनको हम प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। Ramsar is basically a convention जिसके माध्यम से हम क्या करते हैं दोस्तों, हम पूरी दुनिया की जो हमारी वेटलैंड्स हैं उनको हम क्या करते हैं, कंजर्व करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। वाई सो? Because wetland जो होता है, मैंने आपको बताया था वेटलैंड का मतलब क्या होता है, दलदल भूमि, आर्द्र भूमि, है ना। और ये एक ट्रांजिशनल जोन होता है किस किस के बीच में। अगर आपको मैं बताऊं आपको दोस्तों तो फॉरेस्ट या ऐसा मान के चलते हैं फॉरेस्ट नहीं, नहीं होगा, ठीक है, ऐसा माने हम। मैंने आपको क्या बताया था, हमारे पास दो मेजर इकोसिस्टम होते हैं। पहला बताया था मैंने आपको दोस्तों टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, ठीक है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, और दूसरा जो था मेरे पास वो क्या था दोस्तों, मेरे पास मराइन इकोसिस्टम। तो दोनों के बीच में, ठीक है, टेरेस्ट्रियल और मराइन के बीच में यहां पर लाई करता है दोस्तों क्या, वेटलैंड। सो वेटलैंड के अंदर में क्या होता है, बेसिकली खास बात ये होती है कि इसमें मराइन वाले भी रह सकते हैं क्योंकि पानी भी है इसमें, और इसके अंदर में टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम ये रेफ्यूज प्रोवाइड करता है। मैंने बताया था ना, कई बार ऐसा होता है कि मम्मी और वाइफ से झगड़ा हो जाता है तो बीच में बाहर वाली उसमें काम आती है। So is this that type of बाहर वाली, ठीक है, वेटलैंड ये आपका है, ठीक है। मैंने आपको बताया था जब हमने इकोलॉजी के अंदर पढ़ा था तो आज मैंने आपको बताया था, डिस्कस किया था कि जो टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है और जो मराइन इकोसिस्टम है उसका ट्रांजिशनल एरिया क्या कहलाता है दोस्तों आपका, that is wetland. So it is very important, ठीक है। तो ये बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। इसी के बारे में चर्चा करेंगे और इससे मेंस का एक सवाल भी आपको करना है, ठीक है, जिसके ऊपर हम करेंगे आपके साथ क्या आंसर राइटिंग सेशन आप आज ही, ठीक है। चलिए दोस्तों, पहले बता दूं मैं GS Paper 3 से रिलेटेड है आपका, ठीक है, it is related to GS Paper 3, GS Paper 3 से रिलेटेड है, ठीक है। इसमें आपका क्या आएगा, कंजर्वेशन। वैसे GS Paper 2 से भी रिलेटेड है क्योंकि वहां पर इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल कन्वेंशंस के बारे में बात होती है, बट यहां पर मैं इसको GS Paper 3 में ही रखूंगा बिकॉज पूरा का पूरा जो मुद्दा है that is related to the environment and biodiversity, आपका एनवायरमेंट और बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड है, दैट्स वाई मैं इसको सिर्फ और सिर्फ GS Paper 3 से ही रखूंगा। तो एनवायरमेंट एंड बायोडाइवर्सिटी के अंदर में क्या कह रहे हैं दोस्तों हम, environmental and biodiversity conservation, environmental pollution and degradation, environment degradation, ठीक है। सो बेसिकली एनवायरमेंट का टॉपिक है। बात समझते हैं दोस्तों। देखो मैंने क्या बोला, कॉन्टेक्स्ट क्या है, कुछ भी नहीं है सर, चार नई साइट है जिनको वेटलैंड के अंदर में जोड़ दिया गया है, 4 न्यू साइट्स, ठीक है, 4 more wetlands from the India get recognition from the Ramsar secretariat as the Ramsar site. तो रामसार का जो सेक्रेटेरिएट है, ठीक है, रामसार का जो सचिवालय है दोस्तों, कहां पर है, ईरान के अंदर। ईरान के अंदर एक शहर है, ठीक है, ईरान के अंदर एक शहर है जिसका नाम है रामसार, तो वहां से इसका नाम आया दोस्तों। तो भारत के 4 और नई आर्द्रभूमि को रामसार सचिवालय से दोस्तों मान्यता मिल गई है। तो कुल मिला के भारत की जो टोटल रामसार साइट्स की संख्या है वो भी बढ़ गई है। मैंने आपको एक रामसार साइट के ऊपर एक स्पेशल सेशन कराया हुआ है दोस्तों, तो उसमें मैंने इंडिया की जितनी भी रामसार साइट्स है सबके बारे में मैंने आपको बताया है, ठीक है, तो उसको जरूर ध्यान से पढ़ लेना एक बार, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट रहेगा। सो, मोदी साहब ने बोला है कि यार ये देश के लिए प्राइड की बात है, गौरव की बात है, फख्र की बात है, है ना, कि भारत की जो साइट्स हैं, 4 साइट्स जो हैं उनको इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज किया गया और उनको आपका रामसार साइट के अंदर में इनका नाम रखा गया, रामसार साइट के अंदर इनको इंक्लूड किया गया है। With this the total number of Ramsar site in India are 46। इसके साथ साथ भारत के अंदर में टोटल रामसार साइट है जो है वो 46 हो गई है, 46 हो गई है। अगर मैं टोटल आपको कवर्ड एरिया बताऊं तो देखो इतने हेक्टेयर कवर्ड एरिया है, ठीक है, इतने हेक्टेयर जो है हमारा 10,83,332 इतना जो है एरिया जो है, इतना हेक्टेयर एरिया जो है वो हमारा रामसार साइट के अंदर आता है। तो earlier there was 40 Ramsar site, ठीक है, कितनी थी 40, लेकिन अभी अगर हम बात करें तो we have 46, sorry earlier there was, there was 42 and अभी अगर मैं बात करूं तो there are 46 Ramsar site, 46 Ramsar site हो चुकी हैं, जिनका टोटल अगर मैं इंडिया में टोटल इनका एरिया बात करूं हेक्टेयर के अंदर में तो लगभग लगभग साढ़े दस लाख, साढ़े दस से भी ऊपर है, 11 लाख के आसपास हो जाएगा, मतलब पहुंचने वाला है, पहुंच गया है, मतलब 11 लाख के आसपास ही है। तो चार नई साइट्स इसके अंदर में ऐड हुई है और वो चार नई साइट कौन-कौन सी हुई है मैं आपको बता दूं। देखो, एक तो हुआ है सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो गुड़गांव के अंदर है। बेसिकली अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो एक सुल्तानपुर जो नेशनल पार्क है, ठीक है, ये पक्षियों के लिए, पक्षियों की बहुत सारी प्रजातियों को ये आश्रय देता है, ठीक है। सुल्तानपुर नेशनल पार्क गुड़गांव। उसके बाद में अगर मैं बात करूं Bhindawas wildlife sanctuary in Jhajjar, दोनों के दोनों हरियाणा में हैं दोस्तों, they have been added to the list this year. साथ साथ में गुजरात के भी दो रहे हैं, पहला हुआ है दोस्तों Thol lake wildlife sanctuary और दूसरा जो है that is the Wadhwana wetland from the Gujarat, they to become the part of the convention. तो कुल मिला के दो यहां से और दो यहां से, कुल मिला के चार वेटलैंड जो हैं इनको ऐड किया गया है। तो याद रखोगे, पहला सुल्तानपुर, दूसरा कौन सा है भिंडावास, तीसरा अगर मैं बात करूं तो तीसरा है यहां पर थोल लेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और यहां पर क्या है दोस्तों आपका, अगर यहां से हम बात करें तो यहां से है दोस्तों Wadhwana wetland from the Gujarat. So कुल मिला के ये चार वेटलैंड्स हैं जिनको इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस जो है रिकॉग्नाइज किया गया, इनको रिकॉग्निशन मिला है। सुल्तानपुर नेशनल पार्क के बारे में बात करता हूं, ठीक है, कहां पर है, इसकी क्या खासियत है वगैरह वगैरह। तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो है, द सुल्तानपुर नेशनल पार्क जो है ये हरियाणा के अंदर में है और इसमें अगर हम बात करें तो कम से कम भारत, अ, के अंदर में 220 ऐसी पक्षियों की प्रजाति है जिसको ये क्या करता है, आश्रय देता है, है ना। हरियाणा में सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान अपने जीवन चक्र के महत्वपूर्ण चरणों में निवासी, शीतकालीन प्रवासी और स्थानीय प्रवासी जल पक्षियों की 220 से अधिक प्रजातियों को क्या करता है दोस्तों, समर्थन देता है। 220 स्पीसीज है मेरे पास यहां पर जो लोकल रेजिडेंट स्पीसीज है, विंटर माइग्रेटरी स्पीसीज है जो सर्दियों में माइग्रेट करती है, ठीक है, उनको ये आपका क्या करता है दोस्तों, आश्रय देता है। साथ साथ में लोकल माइग्रेटरी वाटर बर्ड्स, जो पानी में रहने वाली वाटर बर्ड्स जो होती है माइग्रेट करती रहती है, प्रवासी एक स्थान से दूसरे स्थान पर, तो ये उनको उनके जीवन के क्रूशियल टाइम के ऊपर में क्या करता है, सपोर्ट करता है, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। More than 10 of these are globally threatened. ये 220 प्रजातियां जो है ना, इसमें से 10 प्रजाति ऐसी हैं जो दुनिया भर के अंदर में थ्रेटेंड हैं, ठीक है, उनका जीवन जो है वो खतरे में है, उनकी संख्या बहुत कम है। और वो 10 जो है उनमें कौन-कौन से है, more than 10 of these are globally threatened including the critically endangered, उसमें बात करें सोशेबल लैपविंग्स, ठीक है आपका। उसके बाद में अगर हम बात करें एंडेंजर्ड इजिप्टियन वल्चर, ये याद रखना है, ये थ्रेटेंड है, these are threatened species, और इनको कौन आश्रय देता है, सुल्तानपुर नेशनल पार्क। तो कल को ना ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, अब सुल्तानपुर नेशनल पार्क यहाँ पे आ गया, ठीक है, अब ऐसे नेशनल पार्क भारत में बहुत सारे हैं, अब याद करने बैठोगे तुम्हारा खोपड़ा घूम जाएगा, ठीक है, ऐसे हर वा-, उसका याद करेंगे तो। लेकिन क्योंकि Sultanpur national park is recently in the news, so they can ask a question from here, वो इससे क्या कर सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं। ये कहना है कि टोटल मिला करना अगर हम बात करें तो 10 ऐसी स्पीसीज हैं जो बहुत ही थ्रेटेंड है पूरी दुनिया के अंदर, है ना। उनमें से एक बोल रहा है सोशेबल लैपविंग्स, उसके बारे में बात कर रहा है, इजिप्टियन वल्चर के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं आपका साकर फैल्कॉन, उसके बाद Pallas fish eagles and the black bellied tern. तो ये वो पक्षी हैं जिनको ये यहाँ पर क्या कर रहा है, कंजर्व कर रहा है, मतलब अपने लाइफ के सबसे क्रूशियल टाइम पे, क्रूशियल ही है ना, उनकी संख्या इतनी कम बची है, और ऐसे में ये क्या कर रहा है, उसको दोस्तों आश्रय प्रदान करता है। 10 जो है मैंने बताया विश्व स्तर पर खतरे में है, जिनमें गंभीर रूप से लुप्त प्राय भी हैं, इनमें से मैंने बताया आपको। इसमें से नाम अगर हम बात करें तो लुप्त प्राय में मिस्र के गिद्ध, उसके बाद सेसर फाल्कॉन, लैपविंग, ठीक है, मिलनसार लैपविंग, उसके बाद में है पलास की मछली, ईगल और ब्लैक, अ, बेलिड टर्न, ये सारे शामिल हैं। तो आपसे पूछा जा सकता है प्यारे बच्चों कि सुल्तानपुर नेशनल पार्क कहां पर लोकेटेड है, साथ ही साथ में दोस्तों ये किस प्रकार, मतलब किसको प्रोटेक्ट करता है। तो ये 220 वाटर बर्ड है ना, यहाँ पर कोई हाथी, घोड़ा, शेर, चीता ये सब नहीं पाया जाता। बेसिकली ये आपका जो वाटर बर्ड्स हैं उनके लिए एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है Sultanpur national park. It is located in the Gurgaon, Haryana, ठीक है। चलिए now let's talk about the second thing. इसके बाद दूसरी चीज के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। थोल हो गया, वाधवना बैठ, ठीक है यार, एक पार्ट इसमें छूट गया फिर, ठीक है, एक पार्ट इसमें ये रहा ना, भींडावास पहले ही लिखा हुआ था, ठीक है। सो पहले बात का एक और है जिसमें जो आपका गुड़गांव, अ, हरियाणा में ही है, that is Bhindawas. Bhindawas Jhajjar में है, हरियाणा का एक डिस्ट्रिक्ट है झज्जर। सो भींडावास झज्जर के अंदर में है, भींडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, वन्य जीव अभ्यारण्य। तो ये जो है ना, ये ह्यूमन मेड है, मैं आपको बता दूं, इट्स अ ह्यूमन मेड, ये मानव निर्मित है। वो जो आपके सुल्तानपुर है दैट इज नॉट मानव निर्मित, but this is the human made, एक human made fresh water wetland है, ठीक है। और ये हरियाणा के अंदर में सबसे बड़ी वेटलैंड है, सबसे लार्जेस्ट वेटलैंड है, मानव निर्मित वेटलैंड है, हरियाणा की सबसे बड़ी वेटलैंड भी है ये। ये आपका 250 अलग-अलग बर्ड स्पीसीज हैं आपकी, जिनको ये क्या करती हैं दोस्तों इस सेंचुरी के अंदर में, है ना, अपने 250 बर्ड्स, उसमें कितनी थी आपका, अभी हमने पढ़ा वो कवर कर रहा था 220 वर्ड को, बर्ड्स को, बट ये कितना कर रहा है 250 बर्ड्स। तो 250 जो बर्ड स्पीसीज है, 250 से अधिक पक्षी प्रजातियों के पूरे वर्ष अभ्यारण्य का उपयोग विश्राम स्थल के रूप में करती हैं, ठीक है। 250 birds species use the sanctuary throughout the year as a resting and roosting sites, ठीक है।
The site supports more than 10 global, ये भी वो भी 10 ग्लोबल थ्रेटेंड स्पीसीज को प्रोटेक्ट करती थी और ये भी, ठीक है, 10 जो है दुनिया भर के अंदर में जो थ्रेटेंड आपकी स्पीसीज हैं वाटर बर्ड की, ये उसको क्या करती है, प्रोटेक्ट करती है। कितनी है आपका दोस्तों, 10 ग्लोबल थ्रेटेंड स्पीसीज, जिसमें आपका इजिप्टियन वल्चर यहाँ पर भी है, उसमें भी इजिप्टियन वल्चर था, उसके अलावा स्टेपी ईगल, उसके बाद में पालस फिश ईगल, दोनों में सेम है, साथ साथ में ब्लैक बेली टर्ल, ये भी उसमें भी था इसमें भी था, ठीक है। तो ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूं स्पीसीज क्या हैं दोस्तों, सेम है, और ये स्पीसीज जो है इसमें ज़्यादातर स्पीसीज किसके हैं, बाज के, ईगल। और आपको पता है दोस्तों ईगल के लिए हरियाणा के अंदर में आपका एक ब्रीडिंग सेंटर भी लगा रखा है पिंजौर के अंदर में, है ना, इंपॉर्टेंट है। ईगल से रिलेटेड इश्यूज जो है आपको पता हो डाइक्लोफिनैक का, ठीक है, अगर नहीं पता है तो बता दूं, ठीक है। जब हम पहले पक्षियों को, पशुओं को जब ट्रीट करते थे ना भाई, कोई आप घर में भैंस वैंस किसी ने रखी हो तो भैंस के पेट में दर्द हो गया, बुखार चढ़ गया, तो उसके लिए ना उसको एंटी इन्फ्लेमेबल दिया जाता है, जिसको नाम बोलते थे हम डाइक्लोफिनैक। आपको दर्द होता है ना बॉडी के अंदर कहीं भी, तो आप जो दवाई लेते हो तो उसके अंदर में डाइक्लोफिनैक होता है। क्या होता है उसमें, डाइक्लोफिनैक। तो हमने क्या किया, पहले हम वेटनरी के लिए ना, वेटनरी ट्रीटमेंट के लिए ना डाइक्लोफिनैक का इस्तेमाल करते थे। एंटी इन्फ्लेमेटरी है तो अगर पशु को दर्द हो रहा है, ठीक है, अब तो उसको हमने रिप्लेस कर दिया, बट पहले डाइक्लोफिनैक यूज़ करते थे। अब मान के चलो किसी पशु का लंबा ट्रीटमेंट चलता है और वो अनफॉर्चुनेटली इसकी डेथ हो जाती है, तो जब हम उसको फेंक देते थे ना, तो जो डाइक्लोफिनैक हमने उसमें लगाया था ना जब वो उसका इलाज चल रहा था, उसकी वजह से उसकी पूरी बॉडी में टॉक्सिक भर जाता है, जहर भर जाता है जब वो मर जाती है तब। और मरने के बाद आपको पता है इनको कौन खाता है, ठीक है, ये गिद्ध विद्ध खाते हैं, चील कौवे खाते हैं, तो उनकी डेथ होने लग गई थी, ठीक है। और इस ये बहुत बड़ा कॉज था दोस्तों हरियाणा के अंदर में। अगर मैं बात करूं, बहुत सारे ये जो गिद्ध थे अपने बाद जो थे, इनकी डेथ होने लग गई थी, तब इस कॉज को आइडेंटिफाई किया गया। और ब्रीडिंग के लिए दोस्तों हरियाणा के पिंजौर के अंदर में आपको पता है वल्चर रेस्टोरेंट भी है, ठीक है, वल्चर रेस्टोरेंट जहां पर इनको आमंत्रित किया जाता है, मतलब वल्चर को आमंत्रित किया जाता है, भोजन दिया जाता है इनको, ठीक है। वहां पर हरियाणा के अंदर में इसका एक ब्रीडिंग सेंटर भी है, ठीक है। पूरी इंडिया का जो ब्रीडिंग सेंटर है वल्चर का, वो कहां पर है दोस्तों, that is located in the Haryana, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है। और अगर आप देखें तो यहाँ पर जो है प्रोटेक्टेड स्पीसीज में भी वल्चर का नाम यहाँ पे आता है। 10 ग्लोबल थ्रेटेंड स्पीसीज हैं यहाँ पर, 250 से ज्यादा आपकी बर्ड स्पीसीज हैं जो इस सेंचुरी के अंदर में रहती हैं थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल भर आराम से पैर फैला के वो रेस्ट करती हैं, मजे से आराम से, कोई दिक्कत इनको होती नहीं है। सो, सुल्तानपुर और भींडावास लगभग लगभग अगर मैं बात करूं दोनों के अंदर में ऐसी प्रजातियां हैं बर्ड जिनको ये प्रोटेक्ट करती है, क्रिटिकल प्रजातियां जो ऑलमोस्ट क्या हैं दोस्तों, सेम है, ठीक है। चलिए सर आगे बात करते हैं थोल लेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। ये बेसिकली कहां पर है दोस्तों, गुजरात में है, थोल झील वन्य जीव अभयारण्य, ठीक है। सो ये गुजरात में लाई करता है और ये जो सेंट्रल एशिया का फ्लाईवे है, ठीक है, जैसे हम हाईवे यूज करते हैं, ऐसे पक्षी उड़ने के लिए भी एक पर्टिकुलर रास्ते का इस्तेमाल करते हैं। तो वो पक्षी जो सेंट्रल एशिया, मध्य एशिया की ओर जाते हैं ना, वो यहाँ पर विश्राम करते हैं। The Thol Lake Wildlife Sanctuary in Gujarat lies in the Central Asian Flyway and more than तीन सौ बर्ड, 320 बर्ड स्पीसीज can found here. यहां पर अगर आप देखोगे तो 320 से अधिक पक्षियों की प्रजाति आपको यहां मिल सकती है गुजरात के थोल में, ठीक है। अब ये एक जो आपका थोल, अ, लेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये जो सेंट्रल एशियन आपका फ्लाईवे है उसके बीच में क्या करता है दोस्तों, लाई करता है, उसके बीच में मध्य के अंदर में ही आता है। गुड मॉर्निंग यार, गुड मॉर्निंग गाइस। सो एक बार यार, एक बार प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है सारे बच्चों से, जिन्होंने कर दिया बहुत बहुत धन्यवाद, जिन्होंने वीडियो लाइक नहीं किया एक बार रिक्वेस्ट है मेरा कि प्लीज गाइस एक बार वीडियो को लाइक कर दे सारे के सारे बच्चे जिन्होंने लाइक नहीं किया अभी, एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, सारे के सारे एक बार लाइक कर दो वीडियो को यार, please everybody. So the upland, uh, the wetland supports more than 30 threatened water birds. यहाँ पर 30 ऐसी वाटर बर्ड्स हैं जो थ्रेटेंड है, ये उनको प्रोटेक्ट करती है। जैसे अगर मैं बात करूं critically endangered white rumped vulture, vulture मतलब ये भी क्या है आपका सेम, ठीक है। सो white rumped, uh, white rumped vulture, उसके बाद सोशेबल लैपविंग, उसके बाद में है वल्नरेबल सारस क्रेन, ठीक है, common pochard and lesser white front, uh, fronted goose. तो ये सारी चीज है, इसमें 30 से अधिक ऐसे संकटग्रस्त जल पक्षियों को ये समर्थन देता है, जिसमें गंभीर रूप से लुप्तप्राय सफेद पंख वाला गिद्ध, उसके बाद मिलनसार लैपविंग, उसके बाद कमजोर सारस क्रेन, उसके बाद कॉमन पोचार्ड, उसके बाद में lesser white fronted goose. So अगर आप देखोगे तो ये पक्षीज हैं और इनमें 30 आपकी, अ, थ्रेटेंड स्पीसीज हैं, टोटल मिला के 320 हैं। तो ये उनको क्या कर रहा है दोस्तों, प्यारे बच्चों, इनको प्रोटेक्ट कर रहा है, ठीक है। Are you getting my point, समझ में आ रही बात आपको? अगला है दोस्तों वाधवना वेटलैंड। वाधवना, वाधवना वेटलैंड जो है ना, it is also located in the Gujarat, ये भी गुजरात में ही आती है। वाधवना वेटलैंड की बात मैं करता हूं तो ये क्या है, it is important for its bird life as it provides wintering grounds to the migratory birds, water birds. जो माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं आपकी, ठीक है, तो ये उनको जो विंटर के अंदर में माइग्रेट करती हैं रशिया से, साइबेरिया से ऊपर से, जब वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है तो वो नीचे आ जाती है। ये उनको क्या करता है दोस्तों, उनको ये आपका ट्रांजिशनल जोन है, तो उनको रेस्टिंग, अ, अ, साइट है उनके लिए, एक इंपॉर्टेंट बर्ड, अ, बर्ड लाइफ ये आपका प्रोवाइड करता है हमें दोस्तों। ये भी आपका सेंट्रल एशियन फ्लाईवे, ठीक है, जो मध्य एशिया फ्लाईवे है उसके अंदर में आपका ये लाई करता है। इसमें भी अट्ठारह, अ, अ, सॉरी, 80 बर्ड स्पीसीज आपको देखने को मिल सकती है माइग्रेशन के टाइम पे। They include some threatened and near threatened species. अगर आप देखोगे इसमें तो कुछ स्पीसीज ऐसी होती हैं जो थ्रेटेंड है, मतलब लुप्त प्राय है, अगर उनको प्रोटेक्ट नहीं किया गया तो लुप्त हो जाएंगी, और कुछ ऐसी हैं, ठीक है, जो नियर थ्रेटेंड है, मतलब थ्रेटेंड होने के पास में है। सो दो प्रकार की स्पीसीज यहाँ पर आपकी उपस्थित हैं।
ठीक है। They include some threatened और near threatened species such as endangered Pallas's fish eagle, उसके बाद vulnerable common pochards and near threatened Dalmania pelican, grey headed fish eagle, ठीक है, ये सारी बात है। एंड, एंड फर्गु, अ, आपका फर्गुनियस डक। तो इतनी सारी अगर आप देखोगे these are the species, है ना। तो कुल मिला के मुद्दा यह है भाई, चार वेटलैंड है नई जो हमारी ऐड हो गई हैं। पहले ऑलरेडी हमारे पास बयालीस थी, अब चार और होगी, फोर्टी सिक्स हो गई हैं, ठीक है। अब आप पूछोगे सर ठीक है रामसार साइट है, रामसार, पहली बात तो रामसार कन्वेंशन है क्या और इससे क्या फायदा हो जाएगा, इसका एम क्या है, पर्पस क्या है। चलिए प्यारे बच्चों मैं आपको बता देता हूं, मैंने आपको पहले बता दिया वेटलैंड जो है ना, देखो इतना टेरेस्ट्रियल और अगर आप कंपेयर करो ना, तो जब वेटलैंड को कंपेयर करो टेरेस्ट्रियल से, स्थलीय और वेटलैंड आपका आर्द्र भूमि को कंपेयर करते हो तो पता है आपको आर्द्र भूमि ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ जाती है, वेटलैंड ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। ये मराइन से और आपका टेरेस्ट्रियल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है because ये ज़्यादा नंबर ऑफ स्पीसीज को क्या करता है, सपोर्ट करता है। यहाँ पर फायदा क्या है ना कि जब देखो वेटलैंड का मतलब आर्द्र भूमि, ठीक है, वेटलैंड का मतलब आर्द्र भूमि, तो होगा क्या कि जो पानी वाले जीव हैं वो भी इसमें रह सकते हैं और साथ साथ में जो जमीन वाले जीव हैं दोस्तों वो भी इसमें रह सकते हैं, ठीक है। लेकिन जमीन वाले सिर्फ जमीन पे ही रह पाएंगे, पानी वाले पानी पे ही। लेकिन यहां पर दोनों क्या कर सकते हैं, रिफ्यूज मिल जाता है। तो इसीलिए वेटलैंड के अंदर में इसको इकोटोन भी बोलते हैं। इस इफेक्ट को क्या बोला जाता है प्यारे बच्चों, इकोटोन। अगर थोड़ी बहुत देखो इकोलॉजी यहां काम आती है, ठीक है, ऐसी जगह पे इकोलॉजी काम आती है। तो जो भी आप सब्जेक्ट पढ़ते हो ना, ठीक है, वास्तविकता ये है कि उस सब्जेक्ट को ऐसे अप्लाई किया जाता है और वो अप्लाई कैसे होगा ये करंट अफेयर दिखाता है। तो current affair is the practical part, ठीक है। जैसे हम कहते हैं ना कि भाई थ्योरी पढ़ ली, थ्योरी पढ़ ली तो आपने प्रैक्टिकल के लिए कहा ना पड़ेगा दोस्तों, आपको प्रैक्टिकल के लिए you must have to do current affair. अगर आप नहीं कर रहे हैं तो करंट अफेयर छूट जाएगा। चलिए अब बात करते हैं किसकी दोस्तों, रामसार साइट के बारे में। About Ramsar convention, the Ramsar convention जो है ना, it is an international treaty for the conservation and wise use of the wetland. अगर आप देखो तो रामसार कन्वेंशन जो है ये आर्द्र भूमि के संरक्षण के लिए, ठीक है, किस प्रकार से हम आर्द्र भूमि का संरक्षण कर सकते हैं और उसका वाइज यूज कर सकते हैं, बुद्धि के द्वारा उपयोग कर सकते हैं। क्योंकि मैंने बताया ज्यादातर वेटलैंड का हम क्या करते हैं दोस्तों, या तो हम उनको मिट्टी डाल के उनको रिस्टोर कर लेते हैं, ठीक है, ज्यादातर वेटलैंड का बता रहा हूं, हम मिट्टी डाल लेंगे, इनको रिस्टोर कर लेंगे, ठीक है, और वहां पर कुछ कुछ बना लेंगे अपना रहने का, क्योंकि ह्यूमन पॉपुलेशन भी बढ़ रही है। या हम क्या करते हैं इनको दोस्तों एक्वाकल्चर के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, मतलब मछली वछली पालने लग जाते हैं। या फिर हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ पे राइस कल्टीवेट करने लगते हैं, चावल ज्यादा कल्टीवेट होते हैं यहाँ पे वेटलैंड के अंदर, क्योंकि चावल में आपको पता है ज्यादा हमें किसकी आवश्यकता पड़ती है दोस्तों, पानी की आवश्यकता हमें पड़ती है। तो जनरली हम क्या कर रहे हैं दोस्तों, इन सारी चीजों के माध्यम से हम इन इस एरिया पर इंक्रोचमेंट को क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, ह्यूमन इंक्रोचमेंट को बढ़ा रहे हैं, हम इनको रिस्टोर कर रहे हैं for the different purpose, for the agriculture purpose, for the aquaculture purpose. और इनसे हो क्या रहा है दोस्तों, जो वास्तव में इनका ट्रू पोटेंशियल है to support the wild life, to support the biodiversity, वो क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। ठीक है, तो हमें किस प्रकार से इनका इस्तेमाल करना चाहिए। तो 1972 के आसपास, 71 के आसपास पूरी दुनिया के लोगों को लगा कि नहीं यार ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है और किसी एक इकोसिस्टम के लिए एकमात्र यही ऐसी आपका है, आपकी जो कन्वेंशन है रामसार कन्वेंशन, जो पूरे एक इकोसिस्टम को कवर करती है, ऐसी कोई दूसरी नहीं है जो पूरे इकोसिस्टम को कवर करती है। ठीक है, तो ये पूरे इकोसिस्टम को कवर करती है। 1971 में दुनिया भर के जो लोग हैं उनको लगा कि ऐसे चलता रहा तो मामला खराब हो जाएगा, हमें वेटलैंड का वाइज यूज करना पड़ेगा, है ना। हमें आप चावल बना उगा लेते हो ठीक है, लेकिन चावल से कहीं ज्यादा जो आपकी ब-, इतनी सारी स्पीसीज जिनको ये प्रोटेक्ट करता है, सपोर्ट करता है, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो इन सब चीज़ों को हमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों, we have to look after these things, हमें इन चीज़ों को समझना पड़ेगा और हमें वेटलैंड का इंटेलिजेंट यूज़ करना है, हमें अच्छे से उपयोग, उपयोग करना है, हमें अप-, जो है वेटलैंड का बुद्धिमान वाइज यूज़ करना है। इसके लिए रामसार कन्वेंशन आई। अच्छा, रामसार कन्वेंशन का नाम कैसे पड़ा रामसार? बिकॉज देखो रामसार जो है ना ईरान के अंदर में एक शहर है, ईरानियन सिटी जिसका नाम है रामसार, तो उसके, अ, उसके ऊपर इसका नाम रखा गया। तो बेसिकली द नेम जो है it was given after the Ramsar city of Ramsar. ठीक है, ये रामसार सिटी कहां पर है दोस्तों? ये कैस्पियन सी के अंदर है, where the treaty was signed on the February 2 1971, 2 फरवरी 1971 को इसको साइन किया गया। और फरवरी 2 एक इंपॉर्टेंट डे भी है, ठीक है, national, uh, international day for wetland. ठीक है, और कोई भी दिन हम जब सेलिब्रेट करते हैं ना, जैसे मैंने बोला international day for wetland on the second February, इसका पर्पस क्या होता है दोस्तों? कोई भी डे जब आप सेलिब्रेट करते हो तो उसका पर्पस होता है to generate the awareness about that particular thing. तो हम जब वेटलैंड की बात करते हैं तो that means we we want to generate the awareness about the wetlands, हम वेटलैंड के बारे में। सो बेसिकली इसका पर्पस क्या है दोस्तों, जिस भी चीज के बारे में हम पढ़ रहे हैं ना, तो हमारा पर्पस जो है वो उसी से रिलेटेड है, हम उसी के बारे में वहां पर बात करते हैं। हम मतलब जैसे कोई भी डे सेलिब्रेट करते हैं ना, तो उसका पर्पस यही होता है कि उसके बारे में अवेयरनेस जगाई जा सके। अच्छा, उद्देश्य क्या है सर इसका? उद्देश्य मैंने बता ही दिया आपको दोस्तों, क्योंकि जो वेटलैंड होती है ना दोस्तों, दे आर दी बेसिकली अगर हम बात करें तो इकोलॉजी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। As I already told you, wetland जो होता है they provide, they are, they are the transitional zone between the terrestrial and the marine ecosystem. So basically here the ecotone effect will take place, और इसकी वजह से यहाँ पर जो आपकी वाइल्ड लाइफ है वो अचानक से क्या होती है आपकी ज्यादा, तो ये इंपॉर्टेंट है। The aim of the Ramsar list is to develop and maintain an international network of wetland which are important for the conservation of global biological diversities and for sustaining the human life through the maintenance of their ecosystem and component process and benefit, है ना। तो रामसार सूची का उद्देश्य आर्द्र भूमि के एक अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क को विकसित करना है, न केवल इंडिया में दोस्तों, हमें इस प्रकार की जो वेटलैंड्स हैं, पूरी दुनिया में जितनी वेटलैंड्स हैं, we have to identify them, हमको उनको आइडेंटिफाई करना है, हमके, हमको उनके रखरखाव को ढ-, ढंग से विकसित करना है, ठीक है, ये सारा काम हमें यहाँ पर करना पड़ेगा, है ना, हमें वाइज यूज को प्रमोट करना पड़ेगा वेटलैंड्स में। सो मेरे हिसाब से टॉपिक कवर हो गया, ठीक है, टॉपिक कवर है बच्चों, आपको अच्छे से समझ में आ गया, ठीक है। चार वेटलैंड हैं जो कवर की गई हैं, समझ में आई बात आपको दोस्तों। साथ ही साथ में चार वेटलैंड है जो कवर की गई है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं आपका दोस्तों, चार वेटलैंड की तो कवर हुई है, साथ साथ में नई ऐड हुई है। उसके अलावा मैंने बताया रामसार साइट क्यों इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों कुछ रिलेटेड सर्च की बात करते हैं, करें वही बात, ठीक है, रिलेटेड सर्च के बारे में बात करते हैं, रिलेटेड सर्च के बारे में बात करें भाई, रिलेटेड सर्च के बारे में देखते हैं दोस्तों क्या-क्या इसमें से आपको पढ़ना चाहिए। मतलब अगर आप इस टॉपिक को कंप्लीट बनाना चाहते हो तो आपको क्या-क्या पढ़ना होगा। सो आपको पढ़ने के लिए मैं बता दूं, सो आपको जितनी भी रामसार साइट है ना, ये सारी पढ़नी है, चार और ऐड कर लो, है ना। और मैंने आपको पढ़ा रखा है अपने चैनल के ऊपर ना, उस पर पिन भी किया हुआ है, तो एक बार जाके उसको जरूर देख लेना, ठीक है, उस वीडियो को जरूर देख लेना। सारी रामसार साइट को हमने कवर किया है, ठीक है, स्टेट वाइज कौन सी साइट है अपने को है, और कोशिश करना सारी राइट को, सारी जो आपकी रामसार साइट है ना, इनको आप मैप की मदद से भी देख पाओ, ठीक है, कोशिश करना कि आप इनको मैप की सहायता से आप देख पाओ। अच्छा, रामसार साइट के अंदर में एक जुगाड़ और होता है जिसको हम बोलते हैं मॉन्टेक्स रिकॉर्ड। मॉन्टेक्स रिकॉर्ड जो होता है इंपॉर्टेंट है, क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो क्या होता है ना, रामसार साइट में मान लो कोई साइट है, अब अपने सुल्तानपुर की बात कर ली, सुल्तानपुर नेशनल पार्क की हमने बात कर ली, हमने उसको रामसार साइट का दर्जा दे दिया, ठीक है, तो हम उसका वाइज यूज को प्रमोट करेंगे, ठीक है, कंजर्व करेंगे। लेकिन मान के चलते हैं कल को भविष्य के अंदर में मॉन्टेक्स रिकॉर्ड जो है, मतलब मान के चलो कल को भविष्य के अंदर में ये जो है, अगर ये ज्यादा डिट्रॉइट होने लगे, इसकी कंडीशन बहुत खराब होने लगे, किसकी, उस पर्टिकुलर, अ, नेशनल पार्क की, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा वहां पर क्या होगा, उसको मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में डाल दिया जाएगा। अगर मान के चलो चार वेटलैंड है, ऐसी जितनी भी वेटलैंड होती हैं जो इंटरनेशनल, अ, लिस्ट में है, रामसार लिस्ट में है, अगर मान लो भविष्य में जाके उनकी, उनका डिग्रेडेशन होता है, वो बहुत ज़्यादा खराब हो जाती हैं, कुछ ऐसा हो जाता है, तो उनको उठा के किस में रख दिया जाता है, मॉन्टेक्स रिकॉर्ड के अंदर। ऐसी वेटलैंड जिनको अर्जेंट नीड है, ठीक है, कि उनकी तरफ अभी ध्यान नहीं दिया गया तो वो खराब हो जाएंगी, वो नष्ट हो जाएंगी, तो उनको उठा के मॉन्टेक्स रिकॉर्ड के अंदर में डाल दिया जाता है। भारत की भी कुछ साइट है जिनको मॉन्टेक्स रिकॉर्ड के अंदर डाला गया था, लेकिन बाद में सक्सेसफुली उसको हटा दिया गया। चिल्का उसका एक बेस्ट एग्जाम्पल है। उसके अलावा भी कुछ और, अ, जो वेटलैंड्स हैं जिनको मॉन्टेक्स रिकॉर्ड के अंदर रखा गया, वो मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं, और प्रीलिम्स में ऐसे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है बच्चों। सो हो जाएगा ये, कर लोगे तीनों, भाई ये तीनों कर लोगे अपने आप से, जल्दी बताओ। मॉन्टेक्स रिकॉर्ड तो मैंने बता दिया, ये भी अपने पास, अ, लेक्चर है, वो आपको देखना है, ठीक है। एग्जाम के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है और अब और भी इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि चार नई वेटलैंड ऐड हुई हैं, ठीक है। तो यहां से क्वेश्चन बनता है दोस्तों, और try to see them on the map, ठीक है। मैप पे देखने की कोशिश करना ताकि आपको इंपॉर्टेंट हाईवे, ठीक है, नदी वदी, इनके बारे में आपको पता चल जाए। मैंने अपने लेक्चर के अंदर कोशिश की है कि हम सारी जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसके अंदर एक लेक्चर के अंदर में कवर कर सकें। हो जाएगा, ठीक है, हो जाएगा तो कमेंट बॉक्स में लिख दो ओके की रिपोर्ट है सारे के सारे बच्चे। और एक बार मैं रिक्वेस्ट करता हूं, जिन बच्चों ने लाइक कर दिया वीडियो को यार आपका तहे दिल से धन्यवाद। बाकी जिन्होंने नहीं किया है एक बार उनसे रिक्वेस्ट है यार गाइस प्लीज वीडियो को लाइक एक बार जरूर कर दें, सो that हम मैक्सिमम लोगों तक जो है आप तक पहुंच सकें। So guys please like the video. आपको पता है दोस्तों हमें बारह सौ लाइक तक जाना है, अभी हम हाफ तक नहीं पहुंचे हैं। So guys please like the video फटाफट से सारे बच्चे। सो ये हमने देख लिया। तो भारत में सभी रामसार स्थल हमें देखने हैं राज्य के हिसाब से, मानचित्र की सहायता से हमें देखने का प्रयास करना है और जो मॉन्टेक रिकॉर्ड है इसके बारे में हमें पढ़ना है। अच्छा सर ये तो हो गया, ठीक है, हम पढ़ लेंगे। अब ये बताओ प्रीलिम्स में सवाल इस टॉपिक से कैसे कैसे आ सकते हैं। देखो एग्जैक्ट क्वेश्चन कर लिए तो आपको मेरे साथ रात में जुड़ना पड़ेगा दस बजे, ठीक है, क्योंकि वहां पर मैं इसकी जो क्विज वाली क्लास है, ठीक है, वो मैं आपकी कराऊंगा, आज करेंगे, ठीक है, तो वहां पे हम करेंगे। साथ ही साथ प्यारे बच्चों आपका जो चैनल है ना, ठीक है, जैसे अपना UPSC 101 है, इस पे भी क्वेश्चन आने लग जाएंगे। अब जैसे अभी मेंस का क्वेश्चन आता है तो मैं कोशिश करूंगा कि पूरे दिन के अंदर में आपको क्वेश्चन मिल जाए यहाँ पे, ठीक है, और आप कमेंट बॉक्स में उसके आंसर दे सकते हो। एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, मतलब मुश्किल से एक मिनट का होगा, उसके कमेंट बॉक्स के अंदर ही आप अपने जवाब जो है वो दे सकते हैं, ठीक है। सो ये हम आज से करने वाले हैं, आज या कल से अपना स्टार्ट हो जाएगा ये भी, ताकि आप प्रॉपर इसकी क्या कर सको, प्रैक्टिस कर सको। चलिए प्रीलिम स्पेसिफिक पे बात करते हैं। तो सबसे पहले latest addition in the list of Ramsar site. ऐसे सवाल बहुत पूछे जा सकते हैं कि बताओ अभी अभी हाल ही में कौन सी साइट्स को इंक्लूड किया गया है। आपको ऑप्शन दे देगा, बताओ इनमें से कौन सी लेटेस्ट एडिशन है अभी ऐड की गई है, आपको पता होना चाहिए। Ramsar site of each state on the map आपसे पूछ लेगा, मान लो ऐसा सवाल आ सकता है कि बताओ ये कौन सी ये साइट है, मान लो सुल्तानपुर का नाम दे दिया, आपसे पूछ लेगा बताओ कौन सी स्टेट को बिलोंग करता है, या बहुत सारी रामसार साइट चार पांच दे देगा और आपसे जो है मिलान करवा लेगा कि बताओ कौन सा है सही है कौन सा गलत है, है ना। ऐसा आपसे सवाल पूछा जा सकता है। आपसे पूछा जा सकता है India wetland on Montex record, ठीक है, आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि जो भारत की वेटलैंड्स हैं, ठीक है, मॉन्टेक्स रिकॉर्ड के अंदर जो आती हैं, ठीक है, उसके बारे में बताइए। All facts related to the Ramsar sites, Ramsar site से संबंधित जितने भी फैक्ट्स हैं ना अपने पास, सारे आपसे पूछे जा सकते हैं रामसार साइट से रिलेटेड फैक्ट्स। उसके अलावा criteria for Ramsar site declaration, किस आधार पर रामसार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, this is very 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 important, ठीक है।
यहां से सवाल आ भी चुका है प्यारे बच्चों, ठीक है। This is very important, you have to, you must learn about the criteria, ठीक है, for the Ramsar site declaration. और मैं ऑलरेडी ये पढ़ा चुका हूं आपको, criteria for Ramsar site declaration मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं सर। कहां पढ़ा चुके हैं हम बताओ आप बच्चों, कहां पढ़ा चुके हैं आपको ये हम, ये हम पढ़ा चुके हैं आपको, बताओ जल्दी से कौन से जगह पढ़ा चुके हैं, इकोलॉजी के अंदर। So you have to go and learn it from there, आपको ये वहां से पढ़ना है, ठीक है, हो जाएगा वही बच्चों। चलिए फर्स्ट बात करते हैं अब ये हमारे जो शास्त्री जी हैं उनके लिए रामसार साइटों की सूची की जो नवीनतम जोड़ है, कौन सा जोड़ है ये सब, तो ये आपको देख लेना है वहां से। अब आते हैं दोस्तों अपने मेंस स्पेसिफिक पे, मेंस के लिए सर कैसे आंसर राइटिंग। तो मेंस का जो प्रोग्राम है ना ऑफिशियली मैंने शुरू कर दिया है, सॉरी अनऑफिशियली शुरू कर दिया, ऑफिशियली भी हम मेंस का लॉन्च कर देंगे, ठीक है। अभी जो है ऑफिशियल भी बहुत जल्दी आ जाएगा, बट मैंने काम शुरू कर दिया है, ठीक है। कल बैठ के मैं यही सब कर रहा था यार कि कब कहाँ कैसे करना है, ठीक है। कल दो तो प्लस कोर्स बैठ के बनाए हैं, लॉन्च कर दिए हैं आपके, ठीक है। एक 20 तारीख से आ रहा है और एक 25 तारीख से आ रहा है आपके पास। सो दो प्लस कोर्स लॉन्च हो जाएंगे अपने, 20 एक तो, और दूसरा कहाँ से हो जाएगा आपका 25 तारीख से। ये है, मतलब आज दे दिया, आज शाम तक कोशिश रहेगी कि आपको आपकी ऐप के ऊपर दिख जाए और आप जाके उसको एनरोल कर सको। कल बैठ के आराम से यार यही काम किया है। कल मैं कहीं मेरे को जाना पड़ा था 15 को, तो मैं 16 तारीख को अभी कल दोपहर तक आया था वापस वहाँ से। फिर कल मैंने बैठ के यही काम किया कि अब आगे की प्लानिंग क्या करनी है, क्योंकि गुरुकुल 2.0 तो ऑलमोस्ट अपने अंतिम फेज में है, तो क्या अच्छा करें नया करें। तो एक तो वो किया, एक हम अपना ये प्रोग्राम लॉन्च कर देंगे आज एनसीईआरटी वाला। साथ ही साथ में प्यारे बच्चों आपका प्रीलिम्स के लिए एक तैयारी में एक अंतिम स्टॉक हम लेके आ रहे हैं, मास्टर स्टॉक जिसको कह सकते हो आप, और उसमें भी हम बात करेंगे किसके बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट है जो आपका, आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। कल ही इसका भी मैंने अनाउंसमेंट आपको किया था, बट बहुत जल्दी इसके लिए भी आपको कुछ दिखेगा, है ना। मेंस के लिए भी हम कर लेंगे, ठीक है। तो ऑलमोस्ट करके कल मैंने बैठ के पूरा प्लान किया कब कब कैसे कैसे क्या करना है। अब मेंस वाला जो पार्ट है ना ये इंपॉर्टेंट है और इसका डिस्कशन मैं अभी से शुरू कर चुका हूं। मेंस का क्वेश्चन मैं यहां पे भी बता रहा हूं ताकि आप अच्छे से कर सकें। यहां के अलावा ये तो बता दूंगा मैं यहां पे, उसके अलावा आपके जो चैनल पे एक वीडियो भी आपको मिलेगा। कल से मैं ऐसा करने वाला हूं, जो वीडियो होगा ना उस पर कोड डाल दिया जाएगा, ठीक है, और वीडियो के ऊपर जो है वीडियो के साथ साथ ही बता दिया जाएगा कि इसकी क्लास कब होने वाली है, ठीक है। उसी के कमेंट बॉक्स के अंदर आ जाएगा और उसमें लिंक भी हम वहां पे पेस्ट कर देंगे, तो ऑटोमेटिकली आप सीधा उस क्लास को भी एक्सेस कर पाओगे, ठीक है, और क्वेश्चन को भी। तो कनेक्ट कर दूंगा मैं, एक ऐसा सिस्टम बना दूंगा ताकि आपको पता चल जाए। कई बच्चों को पता नहीं चलेगा क्योंकि मैं आंसर, जो हमारी क्लास होगी मैं उसमें सिर्फ लिखता हूं आंसर राइटिंग सेशन, लेकिन पूरा क्वेश्चन तो डाल नहीं सकता ना, लेकिन उसमें आंसर राइटिंग सेशन कौन सा होगा, ठीक है, तो इसका एक प्रॉपर हम कोड बना देंगे कल से, तो आपको पता चल जाएगा भाई ये वीडियो है, तो वो शॉर्ट वीडियो बनती है, वो कुछ सेकंड की बनती है, 30-35 सेकंड की, जिसमें आपको पता चल जाता है कि आज के क्वेश्चन ये हैं। तो पहला क्वेश्चन ये है, दूसरा क्वेश्चन ये है, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। और उन क्वेश्चन के नीचे ही मैं क्लास का लिंक डाल दूँगा, अपनी जो प्लस क्लास होगी ना, ठीक है, जो आंसर राइटिंग क्लास होगी, तो उसी के नीचे मैं लिंक डाल दूँगा। और मैं आज मैंने बात भी की थी कल टीम से उस दिन, उसी के नीचे हम कोशिश करेंगे कि आपकी गूगल शीट ऐड कर दें, और उस गूगल शीट के अंदर में आप अपना जो है, अ, आंसर जो है वो भी लिख के वहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। तो आज शायद ये पूरा फाइनल हो जाए पूरा काम, ठीक है। चलिए मेन स्पेसिफिक पे आते हैं। मेंस का क्वेश्चन क्या है, why wetland are so important for the ecosystem and how Ramsar convention help us for conservation of the global biological diversity and sustaining the human life. Explain. क्यों जरूरी है भाई, क्यों जरूरी है वेटलैंड इतनी? पहली बात, वेटलैंड क्यों इतनी जरूरी है, है ना, क्या हो जाएगा इससे वेटलैंड को प्रोटेक्ट कर लोगे तो आप, और कैसा आपको ऐसा क्यों लगता है कि वेटलैंड को प्रोटेक्ट करने से दोस्तों आप ह्यूमन लाइफ को सस्टेनेबल बना लोगे, आप ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व कर लोगे। अब लोग क्यों लगता है आपको, ठीक है, क्यों लगता है आपको ऐसा, ठीक है, कि आप ये सब कर लोगे, आपको बताना है। So why wetlands are so important for the ecosystem and how Ramsar convention help us for the conservation of the global biological diversity and sustaining human life. You have to explain this thing. आपको इसको क्या करना है प्यारे बच्चों, एक्सप्लेन करना है। So this is the main specific, ठीक है, मुद्दा वही है, आपको उसी प्रकार से लिखना है। मैं डिटेल में नहीं बताऊँगा because we will discuss it in the answer writing sessions. और मैं पिछली बार यार बहुत जबरदस्त रिस्पॉन्स रहा आपका, मजा आ गया, ठीक है, इतने सारे बच्चों ने आंसर लिखा ना, मेरा दिल खुश हो गया अंदर से, भग-, सही बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, मेरा दिल खुश हो गया। और मैंने क्या सोचा कि इस प्रोग्राम को यार आगे लेके जाएँगे, ठीक है, इस प्रोग्राम को आगे लेके जाएँगे, इस प्रोग्राम के बारे में चर्चा करेंगे, इस प्रोग्राम को पूरा पढ़ेंगे, ठीक है, इस प्रोग्राम को देखेंगे, ठीक है। सो इसके ऊपर होने वाली है आंसर राइटिंग क्लास, कम से कम दो क्लास तो डेली आंसर राइटिंग की होगी ही होगी, जिसमें आपके आंसर जो होंगे उनका एक मैं फ्रेमवर्क बताऊँगा कि उनको किस प्रकार से आप तैयार करोगे, किस प्रकार से डिजाइन करोगे। सो मेन स्पेसिफिक, अब इसको तीन भागों में बांटेंगे हम। पहला इंट्रो, दूसरा है दोस्तों बॉडी, और तीसरा क्या है प्यारे बच्चों, कंक्लूजन। इंट्रो बॉडी कंक्लूजन में बात करते हैं हम। सो इंट्रो की बात करेंगे आप, तो आप बात करोगे दोस्तों वेटलैंड होती क्या है, ठीक है। पहले why the wait, सीधा बताओगे, कीवर्ड मैंने बताया था आपका, यहाँ पे कीवर्ड क्या है। सो वेटलैंड को आप एक्सप्लेन करोगे यहाँ पर, ठीक है। Why wetlands are so important, देखो कीवर्ड यहाँ पर दो है, पहला वेटलैंड और दूसरा क्या है दोस्तों आपका, दूसरा है रामसार, ठीक है, दूसरा क्या है रामसार कन्वेंशन। सो मैं चाहूँगा कि आप वेटलैंड के बारे में बताओ, क्योंकि अपने पास इससे संबंधित करंट अफेयर भी है, ठीक है। सो इसके बारे में आप एक्सप्लेन करोगे, बॉडी के अंदर आप बताओगे, ठीक है, ये हो गया। बॉडी के अंदर आप बात क्या करोगे, वेटलैंड को यहाँ डिस्कस करो, रामसार साइट के बारे में यहाँ पर बताओ, रामसार कन्वेंशन के बारे में यहाँ बताओ, फिर बताओ कि वाई वेटलैंड आर इंपॉर्टेंट, ठीक है, वाई वेटलैंड्स आर इंपॉर्टेंट, ठीक है। और ये जो है ना, आप यहाँ पे ये बताना कि how By Ramsar convention we can protect the wetland. तो ये तीनों चीजों को आपको यहां पर क्या करना है, you have to explain these things, ठीक है। तो तीनों चीजों को यहां एक्सप्लेन करना है और कंक्लूजन आपको पता ही है हर चीज में, ठीक है। आखिरी में आपको एक, अ, कंक्लूडिंग स्टेटमेंट्स तो डालनी है। तो इस प्रकार से आप लिखोगे इसको, ठीक है, लिखते हैं और आप मिलेंगे, हम हमारा आप मिलेंगे इस पे शाम को इवनिंग के अंदर, देखते हैं कैसा आप लिख पाते हो, ठीक है, कौन कैसा लिख पाता है इसके बारे में, इस फॉर्मेट पे आप काम करना, ठीक है, कोई स्टैंडर्ड। और इसमें आप ये भी, ये भी आपके साथ मैं शेयर कर दूंगा, ये आपको मिल जाएगी ऑलमोस्ट चार बजे के आसपास तक ये पीडीएफ मिल जाएगी आपको, तीन चार बजे तक, ठीक है। कोशिश करना आंसर लिखने की, इवनिंग के अंदर आंसर राइटिंग सेशन होगा, चेक करेंगे किस प्रकार से आपने लिखा है और कैसा लिखा है, ठीक है। और मुझे उम्मीद है कि बहुत बच-, अच्छे जो हैं वो आप बहुत अच्छा करोगे। तेजस्वी ये बाद में करेंगे बात, ठीक है। अगर आप ये देखना चाहती हैं कैसे होगा, कितना होगा, so you have to come in the answer writing session. और ये आंसर राइटिंग सेशन होगा, मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। कब होगा सर, when, और वो इसका जवाब आपको मिलेगा मेरे टेलीग्राम के ऊपर, ठीक है। टेलीग्राम के ऊपर मैं लिंक दे दूंगा, टेलीग्राम से जुड़ जाओ, ठीक है, वहां पे जाके आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। एंड साथ ही साथ में दोस्तों देखो, मेरे साथ जुड़ के आप प्लस कोर्स भी कर सकते हो। प्लस कोर्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको बताता हूं, ये जीएस का प्लस कोर्स है, तो यहां पर आप प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन जो है आप यहां पे ले सकते हो दोस्तों, प्यारे बच्चों। ये आपके सब्सक्रिप्शन का प्राइस है छह महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, ठीक है। ये इधर है आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन है, एक साल, दो साल और तीन साल का ले सकते हो। कोड आपका क्या रहेगा, सुमित टेन। तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ यहां दे दूंगा मैं, साथ साथ ये अपना कोड है, ठीक है, इसको यूज करना है to get the ten percent off Unacademy. I hope you like the session, you enjoy the session. So guys please like the video, share it and subscribe the channel. Thank you very much, take care, bye bye, जय हिंद, लव you guys.